जहीं दोस्तों कैसे हैं आप सब तो हम सेमी फाइनल में पहुचे जी हाँ भारत ने आज के मैच में नुजिलेंड को हराकर सेमी फाइनल के लिए क्वालिफाई कर लिया है शेफाली वर्मा और तानिया भाटिया की शांदार पारी की बदोलत भारत ने 133 रन बनाए और जवाब में भारतिय गेंद बाजो ने नुजिलेंड को 130 रन ही बनाने दिये इस तरह से भारत ने वोमन्स टीटवंटी वल्ल कम में लगातार तीसरी जीत दर्ज करते हुए नुजिलेंड को तीन रनों से मात दे दी और ऐसा करने के साथ ही भारत पहुँच गया सेमी फाइनल में अब देखना ये होगा कि दूसरी टीम ग्रुप B से कौन सी टीम टक कर देगी भारत को सेमी फाइनल में क्या वो टीम पाकिस्तान होगी दोस्तों ग्रुप A और ग्रुप B के पॉइंट्स टेबल पर नजर डालें तो भारत ग्रुप A में 6 पॉइंट्स के साथ टॉप पर है और टॉप 3 में दूसरी दो टीमें हैं आस्ट्रेलिया और न्यूजिलेंड अब अगर ग्रुप B की बात करें तो 1,2,3,4 टॉप 4 में सभी टीमें 2 पॉइंट्स के साथ बराबरी पर हैं ऐसे में कल पाकिस्तान वर्सिज इंग्लेंड का मुकाबला बेहद ही रोमांचक होगा जो टीम जीतेगी पॉइंट्स टेबल में उपर चली जाएगी और इस तरह से अगर पाकिस्तान लगातार अपने आपको पॉइंट्स टेबल में टॉप 2 पर रखता है तो सेमी फाइनल होगा भारत के साथ दोस्तों क्या आप भी भारत के खिलाफ पाकिस्तान को सेमी फाइनल में देखना चाहते हैं बच जाएगा अभी के लिए बस यही मिलते रहेंगे जय है